हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू आर चैनल, लर्निंग नोट बुक, आज इस वीडियो में हम क्लास फोर इंग्लिश ग्रामर का चाप्टर टेंसिस करेंगे, इस चाप्टर का हर एक कंसेप्ट हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में प्राक्टिस क्वेस्टिन सॉल्व करकर के सीखेंगे, तो इस वीडियो को एंग तक जरूर देखिए, हम लर्निंग नोट बुक चैनल पर क्लास फोर इंग्लिश ग्रामर का पूरा स्लेबस कवर करने जा रहे हैं, तो इस वीडियो को तो देखें ही, साथ साथ हमारे चैनल, लर्निंग नोट बुक को अभी सब्सक्रा today in this chapter, सबसे पहले हम सीखेंगे tenses और types of tenses, कौन-कौन से ने types of tenses, simple present tense और उसकी practice exercise करेंगे, फिर next type होगा present continuous tense, फिर करेंगे उसकी practice exercise, फिर पहुचेंगे हम अपने simple past tense में और करेंगे उसकी practice exercise भी, फिर next type of tense होगा simple future tense और करेंगे उसकी practice exercise और आखरी में students मैं आपके साथ करूँगी एक practice exercise जिसमें हमने सारे इन tenses को mix करके questions करेंगे, तो आईए, start करते हैं अपने पहले topic से tenses, तो students, जैसे कि हम जानते हैं, there are three tenses, three tenses होते हैं कौन-कौन से, past tense, present tense and future tense, अब past tense, present tense or future tense कब-कब यूज होते हैं, past tense यूज होता है to express actions in the past time अगर हम बीते हुए कल के बारे में बात कर रहे हैं, उसमें जो actions हुए हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं, तो हम past tense जैसे कि मैं बोलू, I watched a movie last night, मैंने कल रात को एक movie देखी, तो मैं बात कर रहे हुँ बीते हुए कल की, जो कल बीच चुका है, मैंने कल रात को movie देखी, तो मैंने past tense use करा है, watch जो बोला है, right, अब next है, present tense, it expresses actions in the present time, जो present time, जो अभी time चल रहा है, जो अभी हो रहा है, यह उसके बारे में बात करता है, जैसे कि मैं बोल सकती हूँ, I am making a video on tenses right now, तो मैं अभी tenses के उपर एक एक वीडियो बना रही हुँ, तो यह मैं जो अभी काम कर रही हूँ, उसके बारे में मैंने बात करी है, तो मैंने present tense use किया, और last tense होता है, future tense, expresses actions in the future time, जो आने वाला time होता है, जिसे future time कहेंगे, जो आने वाला time है, जो आने वाला कल है, उसके बारे में जब हमने बात करनी है, तो हम future tense use करते हैं, जैसे कि मैं कहूंगी I will go for a movie tomorrow मैं कर movie के लिए जाऊंगी यानि मैं कर movie देखने के लिए जाऊंगी तो मैंने कहा है I will मैंने will use किया है यहाँ पर I will go तो ये तीन tenses है अब इन तीनो tenses के types भी होते हैं क्या-क्या types होते हैं वो देखते हैं तो इन types of tenses को समझने के लिए सबसे पहले हम एक ऐसी table form कर लेते हैं यहाँ पर हमने ये तीनो tenses लिख लिए हैं अब इस column में मैं types लिखती चली जाऊंगी पहला type है simple अब simple में simple past tense होता है simple present tense होता है और simple future tense भी होता है next type होता है continuous we have past continuous tense present continuous tense and future continuous tense इसी तरह से third type of tense is perfect tense और perfect continuous tense पर स्टुडेंट्स ये जो दोनो perfect और perfect continuous हैं ये tenses हम पढ़ेंगे अपनी next class में class 5 में आएगा ये आपके अभी class 4 में आपका scope बस यहां तक limited है simple past tense simple present tense simple future tense और continuous में सिर्फ present continuous tense तो बस ये चार ही करेंगे हम class 4 में so let's start with the first one simple present tense simple present tense describes actions done as a matter of habit or routine in present तो student simple present tense क्या होता है simple present tense बहुत simple होता है सबसे पहले तो ये याद रखेंगे क्योंकि ये describe करता है उन actions को जो हम अपने daily routine में follow करते हैं जो हमारी habits होती हैं आदते होती हैं उन सब को ये describe करता है जैसे कि हम जब रोज school जाते हैं तो हम English में इसको क्या कहेंगे हम English में कहेंगे I go to school everyday हम school रोज जाते हैं ये हमारा routine है तो इसलिए हमने इसमें simple present tense use किया जो है verb go I है तो इसलिए I के साथ go हुआ I go to school everyday we do our homework in the evening हम अपना homework evening में करते हैं तो ये हमारा रोज का routine है कि रोज हम evening में homework करते हैं इसलिए इसको हमने simple present tense में बोला और हमने do use किया next is he likes chocolate अब देखिए इधर हमने likes यूज किया है ये भी simple present tense है क्योंकि उसको chocolates पसंद है उसकी ये habit है उसकी आदत है कि उसको chocolates अच्छी लगती है और likes इसलिए आया है क्योंकि ये singular है he के साथ likes लगाया है ठीक है तो students इन sentences में जैसे कि आप देख रहे हैं हमने simple present tense में first form of verb यूज करी है जैसे कि go, do पर यहां हमने first form of verb के साथ s एड़ किया है like के साथ s लगाया है तो अब हम देखते हैं कि हम कौन से rules फॉलो करते हैं ऐसे simple present tense बनाने के लिए बहुत ही simple rules है उनको ध्यान से सुनिये बस so let's see how to form simple present tense I, we, you, they और plural subject अगर हमारे subject या तो I है, we है you है, they है या कोई और plural subject है तो हम उसके साथ add करते हैं first form of verb अब students, I am sure आपको verbs पता है verbs ज़रूर पता होनी चाहिए tenses को समझने के लिए अगर आपको verbs में कोई difficulty है तो आप मेरी separate video देखिए verbs के उपर पहले वो verbs को समझिए फिर आप tenses समझ सकते है तो इधर देखिए इन sentences को I play Ludo we like pizza and they study English अब इन तीनों sentences में first form of verb यूज़ करी गई है play, like, study क्यों? क्योंकि इनके जो subjects हैं वो क्या है? या तो I है या वी है या दे यानि जो plural subjects हैं वो यूज़ हुए हैं तो students, याद रखिए कि अगर कोई भी plural subject है तो उसके साथ simple present tense में हमेशा first form of verb लगेगी अब अगर singular subject है जैसे कि he, she, it या कोई और singular subject या कोई third person third person क्या होता है? जब हम किसी का नाम लेते हैं जैसे कि हमने नाम लिया amid, sumit, kaira ये सब third person है तो अगर ऐसा कोई subject है तो उसके साथ हम लगाएंगे first form of verb plus s या es याद रखिए ये दूसरा रूल है singular के साथ अब हम बात करें अगर singular subject है तो उसके साथ हम लगाएंगे first form of verb और verb के साथ अड़ कर देंगे s या es जैसे कि माइरा plays लूडो अब माइरा क्या है इदर ये third person है अब इसके साथ हमने लगाई first form of verb play अब play के साथ हमने s अड़ कर आए next she likes pizza तो she भी singular है subject और उसके साथ भी हमने first form of verb likely और s अड़ कर दिया तो बन गया likes he runs fast he singular run के साथ s अड़ किया बन गया runs he runs fast अब watchman watches my home तो watchman क्या है singular subject है एक watchman है अब यहाँ पर first form of verb है watch अब इसके साथ e s अड़ हुआ है अब students इदर देखे confused होने की जुरत नहीं है आप सोच रहे होंगे किसी verb के साथ s लग गया है किसी के साथ e s यह हमें कैसे पता चलेगा यह आपको present tense के 50-70 sentences पढ़ लेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि किस first किस verb के साथ s लगता है और किस verb के साथ e s लगता है आप सबसे पहले बस simple यही रूल याद रखिये कि simple present tense में first form of verb use होती है यह सबसे पहले आपको यह याद रखना है और बाकी मैंने आपको further rule बता दिये है कि singular के साथ first form of verb में s e s लग जाता है और plural में सिर्फ first form of verb लग लगता है ओके कि simple present tense use होता है to describe fats routine and habits for example I like chocolate मुझे chocolate अच्छी लगती है यह मेरे बारे में एक fact है तो यह sentence बनता है simple present tense में fact describe कर रहे हैं क्योंकि next I ride horses in the summer मैं गर्मियों में घुर सवारी करती हूँ यह मेरी habit है तो इसे भी हम simple present tense में बोलेंगे इसको भी हम simple present tense में describe करेंगे I ride horses in the summer it always snows here in january यहां हमेशा january में बरफ गिरती है it always snows here in january तो यह एक fact है it is also in simple present tense he plays chess in the evenings वो chess खेलता है शाम को तो यह उसका एक routine है उसका routine है कि वो शाम को chess खेलता है तो ऐसे जो sentences होते हैं इन सब को हम simple present tense में लिखते हैं and lastly sun rises in the east sun कहां से rise होता है east direction से तो यह एक fact है इसे हम universal truth भी कहते हैं जो हमेशा सच है जो हमेशा सच रहेगा sun rises in the east और ऐसी और sentences होते हैं that the earth revolves around the sun यह भी एक universal fact है तो इन सभी चीजों को हम facts को, routine को और habits वाली actions को हम simple present tense में describe करते हैं अब students आये let's do practice exercise on simple present tense fill in the blanks with simple present tense अब यहां पर हमें यह sentences given है और bracket में हमें verb given है जो हमें verb use करनी है वो भी given है तो अब इन verb की help से और जो मैंने आपको rules बताये थे दो उनकी help से हमें यह sentences complete करने हैं पहला है bees dash to protect themselves from enemy और verb given है sting अब देखिए यह जो subject है bees क्या यह plural है या singular यह plural है अब plural के साथ मैंने क्या बताया था we will use first form of verb तो verb given है sting उसकी first form of verb होती है sting भी तो लिखेंगे हम bees sting to protect themselves from enemy next these girls dash dance lessons every day verb given is take अब subject क्या है these girls अब girls क्या है plural again we will use first form of verb which is take so these girls take dance lessons every day अब students अगर इस sentence में girls की जगा सिर्फ एक girl होती a girl तो जब हम कौन सा use करते take use करते या कुछ और हम लिखते takes क्योंकि वो singular subject बन जाता और first form of verb के साथ हम s add करते हैं तो हम use करेंगे first form of verb which is make you always make noise when I am awake the Rajdhani Express dash Agra in the evening तो यहाँ पर यह train का नाम गिवन है Rajdhani Express यह एक particular train है singular है obviously बात है हम एक train की बात कर रहे हैं तो singular subject हुआ इसके साथ हम बनाएंगे first form of verb plus अब देखेंगे reaches बनेगा यह es add होगा इदर यह जो verb है इसके साथ es लगता है तो यहाँ पर बना reaches the Rajdhani Express reaches Agra in the evening she dash excellent argument अब she क्या है she singular subject है तो बनेगा first form of verb यानि give plus s which is gives she gives excellent argument next is the ostrich dash the largest living bird verb given है be अब शूरिंग्स be की be is be की first form क्या होती है होती है is और यहाँ पर हमारा यह subject है ostrich वो singular है तो इसलिए हम first form of verb लिखेंगे जो है is the ostrich is the largest living bird अब next question है change the subject from plural to singular these trains stop at small stations तो अब इस sentence को हमने इस sentence के subject को हमने plural से singular बनाना है तो याद रखिये कि उसके साथ verb भी change होएगी तो अब यहाँ पर plural है यह trains trains बहुत सारी है singular क्या होगा train तो these का बन जाएगा this trains का बन जाएगा train this train अब verb क्या है stop पर यह तो plural के साथ stop था singular के साथ क्या बन जाएगा s add हो जाएगा verb में तो बन जाएगा stops this train stops at small stations ठीक है तो याद रखिए जब भी subject plural से singular होगा या singular से plural होगा तो verb भी change होएगी next देखते है they grow apples in this garden अब यहाँ पर plural है they तो इसका singular आप कुछ भी बना सकते हैं he भी लिख सकते हैं she भी लिख सकते हैं मैंने लिया he he लिख दिया मैंने अब वर्ब थी grow singular में वो हो जाएगी grows s add कर दिया he grows apples in this garden बाकी सारा sentence वो ही है सिर्फ हमने subject को अब वर्ब पे ध्यान दे रहा है sometimes children ask very interesting questions अब यहाँ पे subject क्या है children तो children का singular क्या होता है child तो बना sometimes a child a verb ask की क्या बन जाएगी s add के asks sometimes a child asks very interesting questions ठीक है students अब next type है simple past tense simple past tense describes actions which happened in the past तो simple past tense describe करता है उन actions को जो बीत हुए कल में हुए थे जिसे हम past कहते हैं past यानि बीता हुआ कल जैसे की I went to school this morning मैं आज सुभे school गया था next sentence देखते हैं He wrote a letter to his father उसने अपने father को letter लिखा था They came to see my grandmother in the hospital वो मेरी दादी मा को hospital में देखने आये थे तो इन सभी sentences में हम जिन actions की बात करें हैं वो सब बीते हुए time में बीते हुए कल में हुए थे इसलिए इन सम में simple past tense Now how to form simple past tense Verb second form तो students simple past tense use करने के लिए आपको सिर्फ verb की second form use करनी है और कुछ नहीं करना जो verb है उसकी second form use करनी है Examples देख रहे है I played football yesterday तो यहाँ पे verb है play उसकी second form बनती है played तो यहाँ पे हमने लिख दिया I played football yesterday यानि मैंने कल football खेली थी She woke up early in the morning अब verb है wake उसकी second form होती है woke She woke up early in the morning वो सुभे जल्दी उठ गई थी They went to office early अब went की went की verb क्या है go second form क्या है go की went वो सुभे office जल्दी गए थे They went to office early तो यहां पे बस एक छोटी सी बात आपको पता होनी चाहिए कि जो भी verb यूज करनी है simple past tense में हम उसकी second form यूज करते हैं तो verbs की second form आपको पता होनी चाहिए कि वो second form क्या बनेगी किसी भी given verb की तो जैसे मैंने आपको बताया था यह simple past tense यूज होता है उन actions को describe करने के लिए जो बीते हुए समय में हुए थे और अब वो over हो चुके हैं finish हो चुके हैं तो past के जब हम actions की बात करते हैं तो हम use करेंगे simple past tense I revised my lesson yesterday मैंने अपना lesson कर yesterday यानि कर revise किया था We lived in this house for two years हम इस घर में दो सार रहे थे अब देखिए जैसे ही आपको यहाँ verb जो है दिखती है कि वो second form है verb की तो आपको समझ जाना चाहिए कि हम यहाँ पे past की बात कर रहे हैं simple past tense ठीक है We went to Spain last year हम last year Spain गए थे We usually worked at night हम रात को काम करते थे यह past की बात कर रहे हैं कि पहले रात को काम करा करते थे जब की बात है I generally watched movies on weekends मैं generally weekends पर movies देखा करता था तो यहाँ ऐसी जगाओं पे हम simple past tense यूज करते हैं जब हम उन actions की बात कर रहे हैं जो past में यानि भीते हुए समय में हुए थे और अब finish हो चुके हैं So now let's do practice exercise on simple past tense Fill in the blanks with simple past tense तो यहाँ पे हमें कुछ sentences given हैं और हमें कहा गया है कि उनको simple past tense में हमें fill करना है Verb given है brackets में simple past tense बना के use करना है First sentence The dog dash him on left leg Verb क्या given है Bite अब bite की कौन सी form हमें use करनी है Simple past tense में Yes Second form तो bite की second form क्या होती है Bit The dog bit him on left leg Next sentence लेखते हैं He never dash with his friends Verb given is quarrel Quarrel यानि fighting लडाई करना तो इसकी second form क्या होती है Quarrel देखे इदर Q-U-A-R-E-L-E-D Quarrel He never quarreled with his friends Students अब verb की आपको second form पता होनी जाहेंगे आपको कुछ यह verbs जो होती हैं जो हम पढ़ते हैं इनको याद करना पड़ेगा दीरे दीरे आपको practice से याद होती चली जाएंगे तो जादा से जादा tenses के questions करिए जितनी जादा verbs को आप देखेंगे आपको पता चलता जाएगा आपको याद होती जाएंगी कि उनकी second form क्या होती है और third form क्या होती है next sentence somebody dash my purse in the trade fair verb given is steal steal की second form होती है stole somebody stole my purse in the trade fair तो देखें कितना असान है simple past tense में हमें सिफ verb की second form use करनी है बाकी हमें subject वगएरा पर किसी पर कुछ ध्यान नहीं देना होता है तो बहुत ही easy होता है यह simple past tense बस verb की second form पता होनी चाहिए she dash her finger while sharpening pencil verb given is cut cut की second form भी cut ही होती है third form भी cut ही होती है तो second form यूज़ करेंगे हम लिखेंगे cut she cut her finger while sharpening pencil next sentence learning notebook dash me mathematics verb given is teach जिसकी second form होती है taught learning notebook taught me mathematics और अब English भी पढ़ा रहा है learning notebook next sentence he dash all his money on chocolates verb given is spend spend की second form होती है spend tea लगता है d की जगा tea आ जाता है he spent all his money on chocolates ठीक है तो students यह हमने करें है कुछ practice questions simple past tense की अब हम पौच रहे है next type of tense which is simple future tense simple future tense describes the action which will happen in future तो जो simple future tense होता है वो उन actions को बारे में बात करता है जो future में होंगे जो आने वाले time में होंगे उन actions के बारे में हमें बताता है we shall work hard next year हम next year मेहनत करेंगे future के बारे में जो next year आने वाला कल है उसके बारे में information मिली है हमें we will go to the fair tomorrow हम कर मेले में जाएंगे they will come back next year वो next year वापिस आएंगे तो इन सभी sentences में उन actions की बात हो रही है जो future में होंगे आने वाले time में होंगे now how to form simple future tense simple future tense के sentences frame करने के लिए हम shall या will का use करते हैं और उसके साथ हम first form of verb यानी root form of verb use करते हैं जैसे की shall work will go will come तो हम simple future tense के sentences में shall या will use करेंगे और first form जिसे root form कहते हैं first form of verb use करेंगे जैसे की यहाप ते मैंने तीनो आपको यह दिखाए हैं की देखिए shall यूज करा है और verb की first form ही work रखी है will go go की go ही रहती है first form और will come सबकी वो ही है यह तो first form ही लिए है इदर अब students आप सोच रहे होंगे की भई अब shall कभ यूज करेंगे हम और will कभ यूज करेंगे तो बहुत ही simple है shall is used only with I and we shall जो यूज होता है वो सिर्फ subject I और we के साथ ही उस होता है पर जो will होता है वो हम किसी भी subject के साथ ही उस कर सकते हैं he के साथ, she के साथ, it के साथ, third person किसी के नाम के साथ, सब के साथ यूज हो सकता है बस जो shall होता है वो हम I और we के साथ यूज करें ठीक है now where to use simple future tense to describe action or give information about future event तो हम simple future tense के tense को यूज करते हैं उन actions को describe करने के लिए जो future में, आने वाले समय में होंगे okay I shall become a teacher when I grow up तो यहाँ पे हमने I के साथ shall यूज करा है और first form of verb ही रखी है which is become तो मैं, जब मैं बड़ी हो जाऊंगी जब मैं teacher बनूंगी they will play the match tomorrow वो कल match खेलेंगे तो they के साथ, इदर हमने will लिया है will हम किसी भी subject के साथ ले सकते हैं और first form of verb, play they will play the match tomorrow तो students, यह देखिए जब भी हम future events की बात कर रहे हैं तो हम एक time जैसे कि tomorrow, next week, next month हमें एक time कुछ बताना पड़ता है future के बारे में reference देनी पड़ती है कि future कैसे पता चलेगा तो हम ऐसे ऐसे use करते हैं words tomorrow, next week, next month तो यह सब future को suggest कर रहे हैं यह future के sentences हैं आने वाले समय के बारे में information दे रहे हैं now let's do some questions related to simple future tense fill in the blanks with simple future tense तो हमें इन sentences को complete करना है using simple future tense यानि जब I और V होगा तो हम shall use करेंगे और बाकि सभी subjects के लिए हम will use कर लेंगे और बाकि जो verb given है वो तो सेम ही रहेगी क्योंकि first form यूज़ करनी हमें तो वो ही given होती है तो पहला sentence है we dash carom tomorrow morning तो इसमें हम we के साथ क्या use करेंगे shall और दिख देंगे play we shall play carom tomorrow morning the principal dash parents next month verb given is meet अब यहाँ पे हम principle के साथ क्या लगा देंगे will और meet will meet the principal will meet parents next month he dash books next week verb given is buy he के साथ क्या लगाएंगे will he will buy books next week देखे कितना असान है बस shall और will या will लगाना है depending on the subject और verb given जो है वो ही use करनी है क्योंकि वो ही first form of verb है next sentence देखते है I dash my lessons tomorrow verb given is learn I के साथ क्या लगाएंगे shall I shall learn my lessons tomorrow fifth sentence is she dash cooking classes from tomorrow join verb given है हमे she will join cooking classes from tomorrow last sentence I dash to bed at 10 o'clock verb given is go I के साथ लगाएंगे shall I shall go to bed at 10 o'clock खीक है तो यह हमने sentences complete कर लिए with simple future tense तो यह students हमने पढ़े simple present tense simple past tense और simple future tense तीन यह हमने इदर simple tense पढ़े हैं अब हम बात करेंगे continuous tense की जिसमें आपको सिर्फ present continuous tense पढ़ना है अभी present continuous tense describes ongoing action that is still going on अब यह जो present continuous tense होते हैं यह क्या describe करते हैं यह describe करते हैं उन actions को जो अभी हो रहे हैं जैसे की मैं वहाँ जा रहा हूं मैं खाना बना रहा हूं मैं वहाँ से आ रहा हूं मैं पढ़ रहा हूं तो यह सारे actions अभी हो रहे हैं जब हम बात कर रहे हैं, जब यह actions हो रहे हैं, ऐसे actions को describe करने के लिए use करा जाता है present continuous tense For example, I am reading a story, मैं story, कहानी read कर रही हूँ, कर रही हूँ, इसलिए present continuous tense We are learning the use of tenses, हम tenses को पढ़ रहे हैं, tenses को learn कर रहे हैं, उनको कैसे use करते हैं, तो हम यह काम अभी कर रहे हैं, इसलिए we are learning The boys are playing cricket, boys cricket खेल रहे हैं, तो यह सारे sentences present continuous tense के हैं Present यानि अभी continuous यानि हो रहे हैं, तो जो actions अभी present में हो रहे हैं, उनको describe करने के लिए हम use करते हैं, present continuous tense Now let's see how to form present continuous tense अब students यह जो present continuous tense होता है, यह बहुत ही, बहुत ही simple होता है बनाना इसमें ना तो हमें subject देखना है, ना कुछ, बस हमें is, am, are, use करनी हैं, और उसके साथ हमें ing form of verb उसकरनी हैं let's see some examples, the baby is crying, बच्चा रो रहा है, तो यहाँ पर verb क्या है, cry, cry के साथ हमने ing लगा दिया, बन गया crying और बच्चा रो रहा है, तो इसका sentence बना, the baby is crying, present continuous की बात हो रही ही, यहाँ पर अब verb क्या है, verb है work, उसके साथ ing आड़ हुआ, तो बन गया working, I am working we are learning English grammar, हम सब English grammar सीख रहे हैं, verb क्या है, learn, उसके साथ ing आड़ कर दिया, बन गया learning we के साथ लगाया, are, we are learning English grammar अब students, यह present continuous tense बहुत ही simple है, तो आईए अब इसके कुछ practice questions करते हैं fill in the blanks with present continuous tense पहला sentence, they dash furniture of their new house तो यहाँ पर अब हमें यह sentences given है, और साथ में verb given है bracket में हमें इस verb को use करके, present continuous tense में use करके हमें यह sentences complete करने हैं तो यह पहला sentence है, अब यहाँ पर present continuous tense में buy के साथ क्या लगेगा, ing क्या बन जाएगा, buying और दे के साथ हम क्या लगाएंगे, are तो sentence बन गया, they are buying furniture of their new house next, she dash fast verb given is run अब run के साथ मैं जब ing आड़ करूंगी तो spelling change हो जाती है, run का बन जाएगा running but with double n यह students यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखे, running अब यह चीज आपको practice के साथ की आएगी जितनी practice आप करेंगे, उतना आपको समझ में आने लग जाएगा कि किस verb के साथ कैसी spelling आती है mostly सब के साथ ing आड़ हो जाता है, कुछ ही verb होती है जिनमें ऐसे change of spelling होती है तो she के साथ क्या लगता है, is तो sentence बन गया, she is running fast third sentence, I dash up the meaning of some words verb given is look तो look के साथ हम pleasant continuous tense में आड़ करेंगे ing बन गया looking और I के साथ हमें पता है, am आता है तो बन गया, I am looking up the meaning of some words next, it dash heavily outside rain का क्या बन जाएगा, raining यहाँ पे हमने लगा दिया ing बन गया raining और it के साथ क्या लगेगा, is it is raining, heavily outside all the schools dash precautions take है verb given हमें है take अब take का क्या बनेगा जब ing लगाएंगे spelling को ध्यान दीजिए बना taking T-A-K-I-N-G भी हट गया है वही बात में दुबारा कहूंगी practice के साथ आपको पता चलेगा कि किस verb के साथ ing लगके क्या spelling बनती है और schools plural है तो उसके साथ आगया are all the schools are taking precautions now the last sentence you dash a beautiful dress verb given is wear अब wear के साथ ing लगाएंगे बन गया wearing ठीक है और you के साथ क्या लगता है are तो sentence बना you are wearing a beautiful dress तो ये सभी sentences बन गया present continuous tense के students अब एक practice exercise करेंगे जिसमें मैंने types of tenses जितने भी हमने अभी करें हैं वो सारे mix कर दिये fill in the blanks with correct tense तो यहाँ पे भी sentences given है पर अब आपको एक verb given है और bracket में देखिए दर ये verb given है और उसके साथ बताया गया है कि कौन सा tense use करके ये sentence complete करना है तो first sentence है she dash up the room everyday verb given है tidy a simple present tense में यूज़ करना है तो हम क्या करेंगे she tidies she singular है उसके साथ first कौन सी क्या करेंगे हम verb के साथ first form of verb के साथ yes yes अब य का आई बन गया tidies she tidies up the room every day next the dog dash his master's order again verb given is obey and we have to use simple present tense only अब the dog है singular है तो वर्ब के साथ हम क्या करेंगे obey के साथ s लगा देंगे बन गया obeys the dog obeys his master's order next sentence the birds dash to long distances in winter अब इस sentence में students हमें ये दो options given है हमें इन दोनों options में से जो correct option होगा वो use करना है ठीक है अब देखे क्या है ये flied या flu अब देखे इस से पता चल रहा है कि ये past tense में बात कर रहे है अगर हम इनको देखे तो flu या flied fly की है ये verbs fly जो verb है उसकी form लिखी में है कौन सी correct form है flu fly की second form होती है flu the birds flu to long distances in winter flowers dash in the garden again we are given with two options grow या grew ये पता चल रहा है हमें कि ये grow की forms इदा लिखी हुई है पर कौन सी correct है grow की second form क्या होती है grew simple past tense use करा है flowers grew in the garden they dash to the market tomorrow अब देखिए आप इदा वर्ब गिवन है go अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें तो हमें बताया ही नहीं कि कौन सा tense use करना है ना कोई option दिया है तो students ध्यान से पढ़िए इस sentence को यहाँ पे वर्ड गिवन है tomorrow यानि future की बात हो रही है simple future tense का यह question है they will go to the market tomorrow right will go लगाएंगे हमें तर अब है we dash in the path and verb given is play और हमें इतर बताया गया है कि simple future tense में हमें use करना है इसको तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम I और we के साथ shall use करते है तो हम लिखेंगे we shall play in the path ठीक है तो यह सभी हमने करे है tenses इदर यह mix exercise दी मैंने आपको so I hope आपकी tenses की अच्छे से आपको समझा आ गया होगा और practice भी हो गई होगी अब आप